क्रमचारी पेंसन की बिरोध में एक पितिसन सुप्रीम कोट में फिर दायर प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री सांसद बिधायक पारशत सर्पन सभी के पेंसन हो बंद अब बिधायकों सांसदों की खेर नहीं सुप्रीम कोट में एक जन ही तियाची का दायर हुई है इसे आपक प्रतिक को भी आगे भेशने के लिए कहे तीन दिनों में पूरे भारत में यह संदेश होना चाहिए भारत में हर नागरी को आवाज उठानी चाहिए 2018 का सुधार अधिनियम सांसदों को पेंसन नहीं मिलने चाहिए क्योंकि राजनीती कोई नौकरी या रुजगार नहीं बलकि एक निह सुल्क सेवा है राजनीती लोक प्रतिनिधितों अधिनियम के तहट एक चुनाव है इसकी पुनर निर्मान कर कोई सेवा निब्रीती नहीं है लेकिन उन्हें फिर से उसी इस्थिती में फिर से चुना जा सकता है बरतमान में उन्हें पेंसन मिलती है सेवा के पांच साल होने पर इसमें एक और बरी गरबरी या है कि अगर कोई व्यक्ति पहले पार्शद रहा हो फिर विधायक बन जाए और फिर सांसद बन जाए तो उसे एक नहीं बलकि तीन-तीन पेंसने मिलती है यह देश के नागरीकों के सांथ बहुत बगाब विस्वास घात है जो तुरंत बंद होना चाहिए केंदरीये वेतन आयों के सांथ संसन सदस्च्य उ शांसदों का वेतन भटा संसोधित किया जाना चाहिए और इनको इंकम टेक्स की दारे में लाया जाए बर्तमान में वे स्वेम के लिए मतदान करके मनमाने ढंक से अपने वेतन वबहत्ते बढ़ा देते हैं और फिर उस समय सभी दलों के सूर एक हो जाते हैं इसके उल्टा जो ब्यक्ति अपने जीवन काल में 30 या 40 वर्सों तक सास्किये सेवा कर शेवनिब्रित होता है उसकी पिंसन बंद कर दिया जाता है सांसदों को अपनी बर्तमान स्वास्त देखवाल प्रणाली त्यागनी चाहिए और भारतिय जन स्वास्त के समान स्वास्त देखवाल प्रणाली में भाग लेना चाहिए इलाज बिदेश में नहीं भारत में होना चाहिए इनका अगर विदेश में करवाना है तो अपने खर्च से करवाए अने थम मर जाए। सांसदों को भी समाने भारतिय लोगों पर लागु सभी कानुनों का समान रुप से पालन करना चाहिए। पूरे भारत में अधिकान स्लोगों तक यह संदे स्प्राप्त करने में किवल तीन दिन लगेंगे। क्या आपको नहीं लगता कि यह मुद्दा उठाने का सही समय है। यदि आप उप्यूक्त से सहमत है तो इसे फॉर्वर्ड करें। यदि नहीं तो बस हटाए। आप मेरे 20 प्लस में से एक है किर्प्याई से जारी रखे। धन्यबाद जय हिंद बंदे मातरम। क्याई चर्वर्ग क्याई टो यदि टॉर्डप